गुद आफ्टून बच्चों आज हम expanded form से short form बनाना सीखेंगे यानि कि कल जो हमने सीखा था यानि कि number को expand करके लिखना तो आज हमाय पास expanded number दिये हुए हैं उससे हमें short form में लिखना है short form का मतलब होता है छोटा रूप यानि कि किसी भी चीज को छोटे में लिखना यानि कि sunshape में लिखना बहुत छोटा करके जैसे कि हमारा पहला number है 740 and 6 700 plus 40 plus 6 यह जो हमें expanded form दिया हुआ है इसको हमें short form में लिखना है यानि कि एक simple number में लिखना है वो कैसे लिखेंगे जैसा कि मैंने आपको place value में समझाया था हर number की अपनी एक जगा होती है तो इससे भी आपको समझ में आ रहा होगा कि जो 700 है वो 100 place पर है 40 है 10th place पर है और 6 है जो 1s place पर है तो हम यहाँ पे अपना काम शुरू करने से पहले कुछ number उसके नाम लिख लेंगे अब बस हमें इन नामों के नीचे numbers को लिखना है जैसे कि 700 जो है वो 100 place पर है तो यहाँ पर हमने 7 लिख दिया 40 जो है वो 10th place पर है यहाँ पर हमने 4 लिख दिया और 6 जो है वो हमारा 1s place पर है यहाँ पर हमने 6 लिख दिया लेकिन एक बात का ध्यान रखेगा हमको पूरा नहीं लिखना 700, 40, 6 वर्णा हमारा गलत हो जाएगा क्यों क क्योंकि हमने जब प्लेस वैल्यू सीखी थी तो अगर इस नंबर में 7 की प्लेस वैल्यू देखेंगे तो वो 700 होगी इसलिए यहां पर यह समझ में आ रहा है कि जो 7 की वैल्यू है वो 100 है तो यहां पर 700 हमें पूरा नहीं लिखना केवल 7 लिखना है तो इस expanded form का जो short form होगा वो होगा हमारा 746 जो नंबर हमारा निकल के आएगा इस expanded form से वो होगा हमारा 746 चलिए आप दूसरा नंबर देखते हैं 300 प्लस 0 प्लस 7 तो 300 जो है वो 100 प्लेस पर है जीरो जो है वो 10 प्लेस पर है और 7 जो है वो हमारा 1 प्लेस पर है तो हमने यहां पर लिख दिया 3 लिख दिया 100 प्लेस के नीचे जीरो लिख दिया 10 प्लेस के नीचे और 7 हमने लिख दिया 1 प्लेस के नीचे हमको ऐसे लिखना है इस नंबर को पास पास दूर दूर मैंने के वर आपको समझाने के लिए किया हुआ है next number है हमारा 200 plus 80 plus 1 तो इस number से आपको समझ में आ रहा है चलिए पीछे से start करके देखते हैं easy तरीका 180 का हम लिखेंगे 10th place per 8 और 100 place per 200 का लिखेंगे 2 तो number होगे हमारा 281 ऐसे ही हमारा next number है 100 plus 0 plus 0 तो पीछे से ही से लिए पीछे से ही start करते हैं once place per 0, 10th place per 0 और 100 place per 1 तो यह होगे हमारा इसका number 100 70 plus 6 तो 70 जो है यह 10th place per है ना कि 100 place per इस बात का ध्यान रखिएगा 70 जो है यहाँ पर हमारा 10th place per है ना कि 100 place per और 6 जो है हमारा वो once place per है चलिए 6 हमने लिखा once place per और 70 का 7 लिख दिया हमने 10th place per यह हो गया हमारा number next number है हमारा 500 plus 70 plus 2 तो 500 में अगर हम 70 जोड़ेंगे और फिर 2 जोड़ेंगे तो हमें क्या number मिल जाएगा once place per लिखेंगे 2 10th place per लिखेंगे 7 और 100 place per लिखेंगे 5 तो हमारा number कौन सा हो गया 572 इसको हम टैली करने के लिए यह भी कर सकते हैं कि इस number का हम expanded form निकालें अपने mind में अगर इसका expanded form निकालेंगे हम तो क्या होगा 2 की होगा 2 7 की place value हो जाएगी 70 और 5 का हो जाएगा 500 इसका मतलब यह number हमारा answer जो है हमारा वो सही है इस next है हमारा 800 प्लस 60 प्लस 0 चलिए पीछे से चलते हैं 0 जो है हमारा once place पर आएगा 60 का 6 आएगा हमारा 10th place पर और 80 का 8 आएगा हमारा 100 place पर तो number हमारा क्या हो गया 860 next number है हमारा 90 प्लस 9 अब हमारा 10th place पर है 9 और once place पर है यहाँ पर भी 9 तो यहाँ पर हम क्या करेंगे once place पर लिखा 9 और 10th place पर 90 का हमने लिख दिया only number 9 अगर हम इसको tally करेंगे तो 99 का हमें expanded form निकालना है तो 9 जो है पीछे वाला उसका होगा 9s once और जो आगे वाला 9 है 9 tenths तो वो हो गया 90 इसका मतलब यह answer भी हमारा सही है next number है हमारा 400 plus 20 plus 7 तो 7 जो है once place पर यहाँ पर आगया 20 का 2 आगे हमारा 10th place पर और 400 का 4 आगे हमारा 100th place पर तो number होगे हमारा 427 लास्ट जो question है हमारा वो है 100 plus 70 plus 8 तो इसमें हमें क्या करना है short form निकालना है जैसा कि हम सीख रहे हैं तो 8 होगे हमारा 10th place पर sorry 1st place पर 70 का हम लिख देंगे यहाँ पर 7 10th place पर और 100 का 1 लिख देंगे यहाँ पर 100th place पर तो number होगे हमारा 178 तो यह करने में मज़ा बहुत आता है लेकिन जड़ा ध्यान से करिएगा बाई